हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक section 376 IPC पर। दोस्तों देखिए 376 IPC जैसे कि आपको पता है एक बहुत ही घिनौना अपराध होता है। इस पर मैंने अलग-अलग एंगल से videos बनाए जिसमें मैंने 376 के बारे में काफ़ी कुछ बताया और ये भी समझाया कि यदि किसी के साथ इस प्रकार का अपराध कारित हो जाता है उसके क्या राइट है, और ये भी समझाया है कि यदि किसी लड़के पर ऐसा झूठा आरोप लग जाता है तो उसके पास उसके क्या राइट है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हैं और बहुत अच्छे से हैं, लेकिन होता क्या है कि कुछ समय के बाद लड़का ये महसूस करता है कि भाई मुझे इसके साथ आगे नहीं जाना है। इसके कई सारे रीज़न हो सकते हैं। कई बार ये होता है कि शुरुआत में तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन आफ्टर सम टाइम एक दूसरे से उब जाते हैं। तो लड़का सोचता है कि यार ये क्या, इससे अच्छी लड़कियां मुझे मिल सकती हैं, और ऐसा सोच करके उस लड़की को ये कह सकता है कि भाई मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं करूँगा। या और भी इसके कई सारे रीज़न हो सकते हैं, परिवार के दबाव में ऐसा कह सकता है, या फिर उसके मन में कोई और चीज़ आ जाए तो वो ऐसा कह सकता है। अब देखिए सीधी सी बात है, अगर वो ये कहता है, एक मामले में एक लड़का कहने लगा कि साहब ये तो सुंदर नहीं है इसलिए मैं इससे शादी नहीं कर सकता, तो क्या जब उसने उसके साथ रिलेशनशिप स्थापित किए थे तब उसको नहीं दिखा सुंदर है या नहीं है? तो ये तो पूरी तरीके से आपकी गलत इंटेंशन को शो करता है। यानी ऐसा आप नहीं कर सकते कि किसी के साथ आप रिलेशन बना लें और बाद में आप ऐसे स्टूपिड रीजंस बताएं कि वो सुंदर नहीं है, या मेरे माँ बाप मना कर रहे हैं, या मुझे कोई और पसंद आ गई है, या उससे सुंदर मिल गई है। तो इस प्रकार की चीज़ें करके जिस लड़की के साथ ऐसा हुआ है उसका तो पूरा का पूरा जीवन खराब हो गया, उस पर एक दाग लग गया। कारण क्या था? उसने आपके ऊपर विश्वास कर लिया और यही उसकी सबसे बड़ी गलती थी। ऐसे मामलों की कोई कमी नहीं है। लास्ट टाइम मैंने ऐसा वीडियो बनाया था तो उस पर बहुत सारी लड़कियों के ऐसे मैसेज आया कि सर हमारे साथ भी इसी प्रकार से हुआ है, इसी तरह से चीटिंग की गई है और आज लड़का मना कर रहा है। और इतनी दयनीय दशा में मैंने कुछ लड़कियां ऐसी देखी कि जिनकी बहुत हालत ख़राब है, उन्होंने माँ बाप से सारे रिलेशन तोड़ दिए अपने इस रिलेशनशिप की वजह से, और बाद में उस लड़के ने मना कर दिया। अब वो ना तो अपने पेरेंटल होम जा सकती हैं और ना वो लड़का ले जाने को तैयार है। अब जाए तो जाए कहाँ। तो यहाँ पर देखिए मैं उन लड़कियों को भी समझाना चाहूँगा जो ऐसा करती हैं, किसी भी रिलेशनशिप के लिए कभी भी अपने पेरेंट्स को मत छोड़िए, क्योंकि आपके पेरेंट्स की जगह कोई भी नहीं ले सकता, चाहे आपको कोई कितना ही अच्छा लगता है, चाहे आपको कोई कितना ही अच्छा बन के दिखाता है। इसका ताज़ा उदाहरण अभी आपने दिल्ली में देखा, दिल्ली में एक लड़की के साथ क्या हुआ और कारण क्या था, वो भी ऐसे ही किसी के साथ रिलेशनशिप में रह रही थी। तो ठीक है, आप किसी से प्यार करते हैं, आपकी चॉइस है, आप उसके साथ जाना चाहें जा सकते हैं, आप एडल्ट हैं, आपको कोई रोक नहीं सकता लीगली। लेकिन ये आपकी भी जिम्मेदारी है कि आप भावनाओं में बहकर इस प्रकार के कदम ना उठाएं कि आप माँ बाप को इग्नोर कर दें, क्योंकि आपके माँ बाप से बेहतर आपके लिए कोई और नहीं सोच सकता, चाहे वो कोई भी हो। इनिशियली क्या होता है कि एज ऐसी होती है, उस एज में लगता है कि नहीं ठीक है, मतलब बहुत अच्छा लगता है ये सारी चीज़ें, और उसी चक्कर में हम अपने माँ बाप को इग्नोर कर देते हैं, प्रॉब्लम्स वहीं से स्टार्ट होती हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर आपके साथ ऐसा हो ही जाता है अनफॉर्चुनेटली कि किसी लड़के के साथ आप रिलेशनशिप में थी और आपने उसके साथ संबंध बना लिए, बाद में उसने मना कर दिया, तो अब आप क्या करें?
अब देखिए, सबसे पहले तो ये कि आप इसमें वेट बिल्कुल ना करें। कई बार लड़कियां होती हैं वेट करती रहती है कि भाई ऐसा है, हो सकता है कल को पैचअप हो जाए, कोशिश करती रहती हैं और समय काफ़ी ज़्यादा गुजर जाता है। जब समय ज़्यादा गुजर जाता है तो अगर आप उसके खिलाफ कुछ करती भी हैं तो वो चीज़ उतनी मजबूती के साथ नहीं हो पाती, क्योंकि आपको पता होगा मैंने videos भी बनाए कई सारे, जो मेडिकल आपका होता है वो बहत्तर घंटे के अंतर्गत होना चाहिए। अब मान लेते हैं बहत्तर घंटे की अवधि तो बहुत कम है, अब मान लेते हैं उतना टाइम निकल गया, हफ्ते भर बाद लड़के ने मना किया, तो आपके पास एक ऑप्शन होता है, आप अपनी डीएनए जांच के लिए पुलिस को कह सकती हैं। डीएनए जांच में पिछले पाँच से छः महीने के संबंधों का भी पता चल जाता है। लेकिन अगर आप वेट करते करते ही साल भर गुजार देती हैं, उसके बाद जाके रिपोर्ट कराती हैं, तो आपके लिए दिक्कत रहेगी, क्योंकि ना तो मेडिकल में कुछ आ पाएगा, ना तो डीएनए जांच में कुछ आ पाएगा, और जब केस चलेगा भी तो केस कमज़ोर रहेगा कि एक साल के बाद लड़की ने एफआईआर दर्ज करवाई थी। इसलिए यदि आपको लगता है कि आप चीट हो रहे हो, आपके साथ किसी ने गलत करना शुरू कर दिया है, तो जल्द से जल्द उसकी कंप्लेंट पुलिस में करें, अपनी पूरी बात बताएं। और साथ साथ मैं ये भी कहना चाहूँगा, वही लिखें जो एक्चुअल में आपके साथ हुआ। किसी के भी कहने में, सुनने में या भड़काने में आकर चीज़ों को एलिवेट करके बिल्कुल मत लिखें, क्योंकि यदि आप चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के लिखते हो तो कल को आप उसे साबित नहीं कर पाओगे और खुद मुसीबत में फंस सकते हो। इसलिए जो जैसा आपके साथ हुआ है उसी इंसिडेंट को लेकर के आपने कंप्लेंट लिखनी है। हाँ, वो ठीक है कि कंप्लेंट लीगल हैंड्स पे ड्राफ्ट कराइएगा, जो भी आपके वकील साहब होंगे, क्योंकि आपको ये सारी चीज़ें नहीं पता हो सकती कि चीज़ों को कैसे लिखना है, कैसे अधिकारियों को संबोधित करना है, तो वो एक अलग बात है, लेकिन इंसिडेंट वही बताएं जो आपके साथ हुए हैं। और एक और चीज़, कभी भी किसी पे झूठे आरोप ना लगाएं, क्योंकि इससे क्या होता है कि सामने वाले की लाइफ पूरी ख़राब हो जाती है। और 376 का आरोप ऐसा होता है जो कि आदमी को समाज में भी बदनाम कर देता है। तो यदि आपके साथ वास्तव में गलत हुआ है तो आपका बिल्कुल राइट है, अधिकार है, आप इस अधिकार का उपयोग कीजिए और न्याय लीजिए। लेकिन यदि आपके साथ गलत नहीं हुआ है तो केवल रिवेंज लेने के लिए, बदला लेने के लिए या किसी और गलत इंटेंशन के साथ किसी पर भी अगर आप झूठा आरोप लगा रही हैं तो वो बिल्कुल गलत है। उससे सामने वाले का करियर तो खराब हो गई, लेकिन सामने वाले के साथ जब इतना कुछ हो जाता है तो वो भी इसी बात पे आ जाता है कि अब मैं भी नहीं छोड़ूंगा, वो भी आपके ऊपर कुछ ना कुछ करेगा, तो फायदा किसी को भी कुछ नहीं मिलता। झूठ चीज़ झूठी होती है और सच सच ही होता है। सच में जो जान होती है वो अलग दिखती है, अलग नज़र आती है पुलिस से लेकर के कोर्ट तक सबको, और जो चीज़ झूठी होती है वो भी अलग ही दिखती है। लेकिन झूठी चीज़ बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि नैतिक रूप में भी वो गलत ही है और हम सब लोग ह्यूमन बींग्स हैं, हमको ऐसे काम बिल्कुल भी नहीं करने चाहिए। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से उन लड़कियों को मदद मिलेगी जिनके साथ वास्तव में गलत हुआ है, वास्तव में किसी ने उनके साथ संबंध बना करके उनको छोड़ दिया है। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.